आपकी स्क्रीन के सामने एक फोटो आपको दिखाई दे रही होगी और आप देखिए कि जब से the Kashmir files movie आई हुई है तो आप देखिए कि विवेक अग्निहोत्री काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं, क्योंकि आप बता दूं कि ये the Kashmir files movie इन्हीं ने बनाई हुई है। और याद रखिए ये मूवी जो कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में पंडितों के साथ अत्याचार हुआ था उसी पर आधारित है। कई लोग आप देख रहे हैं कि इस मूवी की तारीफ कर रहे हैं, कई लोग कह रहे हैं कि एक तरफा मूवी मूवी बना दी गई। इसमें आप देखिए जो हकीकत था नहीं था, जो हकीकत था उसे भी शामिल नहीं किया गया। तो इस तरह के देखिए कोई भी मूवी आती है तो आप सभी जानते हैं कि उसके पक्षकार भी होते हैं, उसके विपक्षकार भी होते हैं, उसके आप कहिए सराहना करने वाले लोग होते हैं, पसंद करने वाले लोग होते हैं, उसके आलोचक होते हैं। और यही तो खूबसूरती है कि आपके कुछ आलोचक भी हों, आपके कुछ प्रशंसक भी हों। तो आज हम लोग विवेक अग्निहोत्री के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे कि आखिर ये हैं कौन और इन्होंने क्या-क्या, कौन-कौन सी मूवियों में काम किया हुआ है और कौन सी मूवियाँ बनाई हुई हैं। तो आपकी स्क्रीन पर दिख ही रहे हैं, देख लीजिए, ये हैं विवेक अग्निहोत्री। अगर हम लोग इनके पूरे नाम की बात करें तो vivek ranjan agnihotri इनका पूरा नाम है। इनका उपनाम विवेक अग्निहोत्री या विकी है इनका उपनाम। इनका जन्म होता है 21 दिसंबर 1973 में इनका जन्म हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर, मध्य प्रदेश में। आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश का एक शहर है ग्वालियर, वहीं इनका जन्म हुआ था। देखिए आपको मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो इसी शहर में इनका ग्वालियर में जन्म होता है। इनके पिता की बात करें तो डॉक्टर प्रभुराम अग्निहोत्री इनके पिता का नाम, और माता की बात करें तो शारदा अग्निहोत्री इनकी माता का नाम, और जीवन साथी की बात करें तो पल्लवी जोशी इनकी जीवन साथी हैं। इनके दो बच्चे हैं। अगर हम लोग विवेक अग्निहोत्री की शिक्षा की बात करें तो इन्होंने भारतीय जनसंचार संस्थान, Harvard extension school, Bhopal school of social sciences और जवाहर जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से इन्होंने अपनी शिक्षा की हुई है, शिक्षा ली हुई है। और पेशा यानी कि व्यवसाय की अगर बात करें तो आप सभी जानते हैं कि फिल्म निर्देशक हैं ये, पटकथा लेखक भी हैं, कार्यकर्ता भी हैं और लेखक भी हैं। और इनके उल्लेखनीय कार्यों की बात करें तो ताशकंद फाइल या फिर the Kashmir files के कारण ये काफी चर्चा में बने हुए हैं। इनकी पहली फिल्म की बात करें तो आप देखेंगे चॉकलेट थी जो 2005 में आई हुई थी। इनके अगर करियर की बात करें, सफर की बात करें तो डायरेक्टर विवेक के करियर की शुरुआत फिल्मों में नहीं बल्कि विज्ञापनों के माध्यम से हुई थी। उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में डायरेक्शन और प्रोडक्शन में काम करना शुरू किया था और इस दौरान विवेक ने कुछ टीवी सीरियल्स को डायरेक्ट करना शुरू किया और वे इनमें काफी सफल भी रहे। और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि विवेक अग्निहोत्री का, के नाम को पसंद किया जाने लगा और कुछ ही सालों बाद सन 2005 में उन्होंने बॉलीवुड, बॉलीवुड फिल्मों में भी काम करना शुरू किया और साल 2005 में विभिन्न, विवेक अग्निहोत्री ने फिल्म चॉकलेट को डायरेक्ट किया था और इस फिल्म के साथ ही उनका नाम भी बनना शुरू होता है और पहली बार आप देखिए काफी चर्चा में आते हैं। और इस फिल्म के बाद साल 2007 में उन्होंने फिल्म धन धना धन गोल डायरेक्ट की थी और इस फिल्म में भी विवेक का नाम काफी सब, सभी को पसंद आया था। और इसके अलावा उन्होंने फिल्म हेट स्टोरी के डायरेक्शन का भी काम किया और भी कई film Buddha in a traffic jam, Zid, the Tashkent files, इन तरह, इस तरह की मूवियों पर भी काम किया हुआ है उन्होंने। विवेक अग्निहोत्री को अपनी एक फिल्म द ताशकंद फाइल्स के लिए राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। यही नहीं, वे साल 2019 में देश के central board of film certification के मेंबर भी हैं और Indian council for cultural relation, relation में इंडियन सिनेमा के प्रतिनिधि के रूप में भी एक्टिव हैं विवेक अग्निहोत्री। और विवेक अग्निहोत्री की एक फिल्म the Kashmir files भी है और इस फिल्म में आप देखेंगे विवेक ने 90 के दशक में कश्मीर में हुई कश्मीरी पंडितों के नरसंहार के बारे में बताया है। उनकी एक फिल्म का नाम द दिल्ली फाइल्स भी है, जिसमें साल उन्नीस सौ चौरासी में जो सिख दंगे हुए थे उसका उल्लेख किया गया है। और इसीलिए आप देखिए कि इनका नाम काफी चर्चा में, विवादों में बना रहता है। इस तरह के टॉपिक पर ही ये मूवियां ही बनाते हैं। एक, एक डायरेक्टर होने के साथ ही वे एक राइटर भी हैं। उनकी लिखी एक किताब अर्बन नक्सल है जो बेस्ट सेलर किताब भी है। और यही नहीं, विवेक अग्निहोत्री और पल्लवी घोष एक एनजीओ का संचालन भी करते हैं जिसका नाम है I am Buddha. तो एनजीओ भी इन चलाते हैं। विवेक वर्तमान में 1990 में कश्मीरी हिंदू हिंदुओं के नरसंहार पर एक, खासकर पंडितों के महाकाव्य फिल्म द कश्मीर फाइल्स बना रहे हैं। और विवेक ने नरसंहार की पहली पीढ़ी के पंडित पीड़ितों के प्रशंसा पत्र रिकॉर्ड करने के लिए दुनिया भर की यात्रा की। यह फिल्म अगस्त 2021 में रिलीज होने वाली थी, लेकिन आप सभी जानते हैं कि लॉकडाउन के कारण इसे फिर से सिनेमा हॉल खुलने तक के लिए टाल दिया गया था। और द कश्मीर फाइल्स 11 मार्च 2022 को रिलीज हुई और दर्शकों का बहुत प्यार मिल रहा है इसे। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। विवेक ने अपनी 2019 की फिल्म द ताशकंद फाइल्स के लिए सर्वश्रेष्ठ पटकथा के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रतिष्ठित राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी जीता हुआ है। फिल्म में उनकी पत्नी पल्लवी जोशी के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी मिला है और जिन्होंने फिल्म में एक बहुत ही जटिल किरदार निभाया। विवेक ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीत चुके हैं और आप काम करेंगे तो आपको पुरस्कार मिलना स्वाभाविक की बात रहती है।
इनके विवाद भी जुड़े रहे हैं। तो एक बार बॉलीवुड एक्ट्रेस तनुश्री दत्ता ने विवेक अग्निहोत्री पर अपने साथ गलत व्यवहार करने का आरोप भी लगाया था और इस आरोप को विवेक ने नकारते हुए तनुश्री पर मानहानि का केस लगाया था। उस समय भी आप देखिए विवेक अग्निहोत्री काफी चर्चा में बने हुए थे। विवेक अग्निहोत्री ने एक short film Mohammad and Urvashi का निर्माण किया था। इस फिल्म के लिए डायरेक्टर को कई धमकियां भी मिली थी, तो उस समय भी ये चर्चा में बने हुए थे। फिल्म डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने कपिल शर्मा के show the Kapil Sharma show पर इनवाइट किए जाने को लेकर कहा था कि कपिल ने उन्हें अपने शो में इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि उनके पास कोई बड़ी स्टार कास्ट मौजूद नहीं है। तो इनका 36 का आंकड़ा याद रखिए, कपिल से पहले से ही रहा है। The Kashmir files को द कपिल शर्मा शो में प्रमोशन को ला को लेकर ना बुलाने पर कपिल शर्मा और विवेक अग्निहोत्री के विवादों ने सुर्खियां बनाई बटोरी हुई हैं। और फिल्म निर्माता ने दावा किया कि कपिल और के कपिल और के निर्माताओं ने उनकी फिल्म का प्रचार करने से इनकार कर दिया और यह फिल्म कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रही है। उनका कहना है कि फिल्म में एक समुदाय के खिलाफ नैरेटिव बनाया जा रहा है जो कि गलत है। ये फिल्म बहुत ही अच्छी है और जब उनकी the Kashmir files film Kashmir में रिलीज हुई तब जम्मू कश्मीर के एक थिएटर में काफ़ी अफरा तफरी भी देखी गई थी और आलोचना उनकी इसीलिए की जा रही है। ऐसा माना जा रहा है कि जो मुस्लिम संप्रदाय है इसे एक तरह से विलन, पूरे मुस्लिम समुदाय को विलेन बनाकर विलेन बनाकर एक तरह से आप विलन बनाकर दिखाया जा रहा है इस मूवी में और इसीलिए आलोचना की जा रही है इनकी, क्या है क्या नहीं है। मुझे लगता है इस तरह के टॉपिक पर मूवी बनती है तो आप सभी लोगों को देखना चाहिए और अपनी राय जरूर देनी चाहिए, ठीक है। तो यही कहानी है। और मुझे लगता है कि देखिए जब भी इस तरह की कोई मूवी बनती है तो आप लोग न्यूट्रल होकर उस पर विचार किया करिएगा, फिर उसके बारे में और भी जानकारी इकट्ठी किया करिएगा, तो तब किसी निष्कर्ष पर पहुंचा करिएगा, समझ रहे हैं। वरना मूवियाँ किस तरह की बनती हैं आप सभी जानते हैं। मुझे लगता है कि इसके बारे में बताने की ज़रूरत भी नहीं है। अब बात इनके बारे में हो चुकी है और अगर और किसी के बारे में बात करनी है, किसी और की बायोग्राफी कवर करनी है तो बताइएगा, उसका नाम बताइएगा, हम लोग उस पर भी बात कर लेंगे, ठीक है।